हेलो जैन दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के संबंध में खबर लेकर के मैं आपके समक्ष आ चुका हूँ। जैसा कि आप सभी लोग थंबनेल को रीड किया होगा, देखा होगा। माननीय मुख्यमंत्री के गृह जनपद में जो है कुछ ऐसे ही मामले निकल के आए हुए हैं कि भर्तियों को लेकर के कुछ गड़बड़ी सामने निकल के आई है। जो भर्ती अधीनस्थ सेवा चयन आयोग उत्तर प्रदेश के माध्यम से कराई जानी थी, वो भर्ती ग्रेड पे चेंज करके खुद जो है कॉलेज ने कर लिया है। आगे मैं बताऊंगा किस पद के लिए किस भर्ती के संबंध में खबर है। जिस प्रकार से सरकार वाहवाही लूटती है कि भर्तियों में कोई गड़बड़ी नहीं, कहीं किसी प्रकार की हमारी सरकार में जो है आ, कहीं भी सिस्टम में कोई गड़बड़ी नहीं है। विशेष तौर पर रोज़गार के पॉइंट ऑफ व्यू से, भर्तियों के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे किसी भी आयोग के माध्यम से, भर्ती बोर्ड के माध्यम से हो, लेकिन जिस प्रकार से गड़बड़ियाँ दिन पर दिन निकल के सामने आती हैं और ये कहीं न कहीं इस चीज़ को प्रदर्शित करती हैं कि सब कुछ सही नहीं है। बात करेंगे कोषागार लेखाकार भर्ती के संबंध में इस वीडियो में हम लोग नई भर्ती के संबंध में। उससे पहले चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन की घंटी प्रेस कर लीजिएगा ताकि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चैनल की पल पल की खबर आपको Rahul WiFi Study के माध्यम से पहुंचाई जा सके। तो चलिए बढ़ते खबरों में आगे, पहले बात करेंगे यहाँ से गड़बड़ी के लोगों के जो मामला है आप सभी लोग यहाँ से देख सकते हैं। M M M U T foreman instructor की नियुक्ति में मिली गड़बड़ी। मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय के फोरमैन इंस्ट्रक्टर की नियुक्ति में गड़बड़ी का मामला सामने आया है। जो नियुक्ति अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से होनी चाहिए थी उसे ग्रेड पे बदलकर सीधा कर दिया गया। अब कुलपति प्रोफेसर जेपी पांडे ने फैक्ट फाइंडिंग कमेटी गठित करके तीन रुपये दिन में रिपोर्ट तलब की है। मदन मोहन मालवीय इंजीनियरिंग कॉलेज के प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय बनने के बाद शिक्षक, अधिकारी व कर्मचारियों के सैंतीस पद सृजित किए गए और साफ किया गया था कि फोरमैन इंस्ट्रक्टर की नियुक्ति ग्रेड पे बयालीस सौ रुपये में होगी, लेकिन इसका अनुपालन नहीं किया गया। 2017 में नियुक्ति का जो मानक तय किया गया उसमें फोरमैन इंस्ट्रक्टर का ग्रेड पे बढ़ाकर छियालीस सौ रुपये कर दिया गया। ऐसा करने से नियुक्ति का अधिकार विश्वविद्यालय प्रशासन को मिल गया। और यही नहीं, फोरमैन इंस्ट्रक्टर की नियुक्ति फरवरी 2019 में दिखाई गई और मार्च 2019 में जो है सातवां वेतन देने की मंजूरी भी दे दी गई है। तो ग्रेड पे चेंज करके ये खेला किया गया है, आप सभी लोग देख सकते हैं। ग्रेड पे बयालीस सौ रुपये की नियुक्ति अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से होती है, मगर आयोग से नियुक्ति होती तो मन मुताबिक तैनाती नहीं दी जाती, दी जा सकती थी। लिहाजा ग्रेड पे बदल कर छियालीस सौ रुपये कर दिया गया, जो कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के दायरे में इतनी ग्रेड पे तक की भर्तियां नहीं आती हैं। तो इस प्रकार से देख सकते हैं आप लोग कुछ चेंजेस करके जो है कि एम एम यानी मदन मोहन मालवीय यूनिवर्सिटी में जो है विश्वविद्यालय में ये गड़बड़ी निकल के आई है। यानी अधीनस्थ सेवा चयन की जो फोरमैन इंस्ट्रक्टर की भर्ती होनी थी जिस पद के लिए, वो भर्ती खुद सीधी जो है कर ली गई है विश्वविद्यालय प्रशासन के द्वारा। तो ये तो बात हो गई जो है भर्तियों में गड़बड़ियों को लेकर के। चलिए बात करते हैं कोषागार लेखाकार भर्ती के संबंध खबरों के।
यहाँ से खबरें हम सभी लोग देख सकते हैं। कोषागार कर्मियों की पदोन्नति व नियुक्ति की कार्रवाई जल्द। एसीएस वित्त व कोषागार कर्मचारी संघ की बैठक में समस्याओं पर चर्चा। कोषागार कर्मचारी संघ ने अपर मुख्य सचिव एसीएस वित्त राधा एस चौहान से कोषागार में लंबित भर्तियों, पदोन्नतियों, एसीपी व रद्द की गई नियुक्ति से संबंधित समस्याओं के निराकरण की मांग की है। संघ के अध्यक्ष अखिलेश चंद्र अग्निहोत्री व महामंत्री हेमंत कुमार श्रीवास्तव के नेतृत्व में कर्मचारियों के प्रतिनिधिमंडल को मंगलवार को एसीएस ने जल्द ही पदोन्नति व नियुक्ति की कार्रवाई शुरू करने का आश्वासन भी दिया है। संघ नेताओं ने एसीएस को बताया कि कोषागार में तीन वर्षीय पदोन्नतियाँ भी लंबित पड़ी हुई हैं। महामंत्री हेमंत श्रीवास्तव ने बताया कि उप सहायक कोषागारी की कोषागार अधिकारी की पदोन्नति कोटे से भरे जाने वाली वित्त एवं लेखा सेवा के 102 पदों में से 90 अभी भी रिक्त पड़े हुए हैं, यानी 12 पद खाली हैं। वहीं कोषागार लेखाकारों की पदोन्नति से भरे जाने वाले उप सहायक कोषा सहायक कोषाधिकारी के दो सौ इकहत्तर स्वीकृत पदों में से 180 पद अभी भी रिक्त पड़े हैं। तो भारी भरकम पदों की यहाँ पर खाली पड़े हुए हैं। अब निदेशक कोषागार के आदेश से जबरन कोषागार लेखाकारों से ही सहायक कोषा अधिकारी का काम लिया जा रहा है। सहायक कोषागार लेखाकार की पदोन्नति से भरे जाने वाले कोषागार लेखाकार के नौ सौ अड़तीस पदों में से करीब 290 पद अभी भी खाली पड़े हैं। इसी तरह सहायक कोषागार लेखाकार के नौ सौ अड़तीस स्वीकृत पदों में से लगभग 600 पद अभी भी खाली पड़े हुए हैं। तो ये एक डेटा है, ऊपर ऊपरी डेटा है, अभी एग्जैक्ट डेटा देखा जाएगा तो ये सात सौ के ऊपर जाने वाला है। बैठक में महोबा और झांसी के कर्मियों में पेंशन नहीं मिलने का मामला भी उठा है। तो ये तो मामले हो गई, देख सकते हैं आप लोग, यानी कोषागार लेखाकार भर्ती की जो बात किया जाए कि 2021-22 में निश्चित है कि कोषागार लेखाकार के लिए भर्ती आएगी और जो एक बीकॉम पास युवाओं के लिए एक अच्छा मौका होगा, जिनके पास ओ लेवल की डिग्री होगी उनके लिए एक अच्छा मौका होगा। तो यानी एक सहायक कोषागार लेखाकार की भर्ती आनी तय है। ये जो है ये भी 2021-22 में ये हो सकता है, दूसरी छमाही में 2021 के 2022 के ये भर्ती आप सभी लोगों को देखने को मिल जाए, है ना। तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप तक पहुंचाई गई है Rahul WiFi Study चैनल के माध्यम से। फ्रेंड्स, लगातार खबरों में बने रखने के बने रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन की घंटी प्रेस करिए सबसे पहले अपडेट प्राप्त करने के लिए। वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।